हेलो मेंबर्स, अब देखो मार्केट में आज काफी अच्छी वैसे रिकवरी थी, काफी स्टॉक्स नए हाई मारते हुए दिखाई दिए, including solar industries, Reliance Infra जैसे स्टॉक ग्यारह परसेंट ऊपर थे। और देखो हमेशा मैं बोलता हूं कि मार्केट रिकवर करते हैं ना, तो कौन से स्टॉक पहले रिकवर करते हैं वो दिखा करो, ठीक है, क्या पता उसमें कुछ हो, कुछ न्यूज हो। तो यहाँ पे बहुत सारे स्टॉक में न्यूज है, हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे। swan energy, tata motors क्यों फॉल किया, ये सभी चीजें डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आपकी कोई क्वेरी है कॉमेंट जरूर कर देना, ठीक है। एंड देखो आज एक पॉइंट जरूर बताना चाहूंगा, यहाँ पे एक सर ने पूछा था क्वेश्चन, मैं वो लेना चाहूंगा, उसके बाद मैं कंटिन्यू वीडियो करूंगा, ठीक है। तो ध्यान से सुनेगा। एक सर ने यहाँ पे बोला था कि सर मेरे पास पचास लाख का फंड है और मैं बल्क में लेना चाहता हूँ, मुझे एक महीने का कोई स्टॉक ऐसा बताए कि सौ का स्टॉक और डेढ़ सौ तक की मोमेंटम आ जाए, यानी कि पचास परसेंट के रिटर्न चाहिए एक महीने के अंदर अंदर। कोई गाइड कीजिए ताकि मैं अच्छा स्टॉक ले सकूं। अदानी पावर में क्या ले सकता हूं, और आपकी एनालिसिस काफी अच्छी है, मुझे गाइड कीजिए। देखो शॉर्ट एंड सिंपल में सीरियस नोट बोलना चाहूंगा, जो बोलूंगा ध्यान से सुनेगा, ठीक है। आप जिस तरह से बोलोगे सर कोई ऐसा स्टॉक बताओ जो सौ का डेढ़ सौ हो जाए, यानी कि पचास परसेंट हो जाए एक महीने में, ठीक है। अब मुझे ऐसा लगता है कि स्ट्रेस टेस्ट जो अभी म्यूचुअल फंड का हुआ था ना, I am sure अभी देखा था ना कि सेबी का म्यूचुअल फंड का टेस्ट हुआ था, स्ट्रेस टेस्ट का, कि वो कितना स्ट्रेस ले सकता है। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा स्ट्रेस टेस्ट हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, कि सर मार्केट फॉलिंग मार्केट में कोई ऐसा स्टॉक बताओ जो यहाँ पे एक महीने के अंदर पचास परसेंट की रिटर्न दे। तो ये एक्चुअल में क्या हुआ कि सौ में से कोई एक ऐसा स्टॉक होगा जो यहाँ पे रिटर्न देगा फॉलिंग मार्केट में, और वो स्टॉक मुझे आपको बताना है, यानी कि पांच हजार स्टॉक में से एक स्टॉक चूज करके आपको बताना है, ठीक है। तो भाई मैं तो प्योर गॉड नहीं हूं कि आपको एग्जैक्टली एक महीने में फॉलिंग मार्केट में बता पाऊंगा कि कौन सा स्टॉक लेना है, ठीक है। मार्केट में ध्यान में ये रखिएगा, देखो एक एक सिंपल लॉजिक है, मान लो मार्केट में फॉल आता है ना, ठीक है, मिड कैप्स में, स्मॉल कैप्स में, तो आप वाले स्टॉक भी गिरते हैं, ये बात ध्यान में रखिएगा। अच्छे से अच्छे स्टॉक भी गिरते हैं। जैसे कि मैं आपको सिंपल एग्जांपल देना चाहूंगा, यहां पे सी reliance infra, reliance infra गिरा जरूर था प्रीवियस डे को, आप देखोगे दो दिन पहले, और उससे पहले भी गिरा था जब यहाँ पे मार्केट में तीन चार दिन स्मॉल कैप में प्रॉफिट बुकिंग आई थी, लेकिन मार्केट जैसे ही रिकवर किया रिलायंस इंफ्रा रिकवर कर चुका, ठीक है, रिलायंस इंफ्रा सबसे ज्यादा रिकवर किया। तो आप ये समझिएगा कि अभी आगे जाके मार्केट में जब भी फॉल आएगा, स्मॉल एंड मिड कैप में दो तीन परसेंट के फॉल आएंगे, तो जो भी मैं स्टॉक बोलूंगा वो भी स्टॉक गिरेंगे और बड़ा वाला गिरेंगे। आप आप बोल रहे हैं कि सर मुझे एक महीने का व्यू चाहिए, तो जो एक महीने में ज्यादा भागेगा वो एक महीने में सबसे ज्यादा गिरेगा भी, ठीक है, सबसे ज्यादा गिरेगा भी। अगर विश्वास नहीं है तो कोई भी स्टॉक उठा के देख लेना। मैं आपको एक बेस्ट एग्जांपल देना चाहूंगा, पैसा लाओ डिजिटल, ठीक है, पैसा लाओ डिजिटल आप देखोगे तेरह तेरह परसेंट मोमेंटम कर रहा था, एक न्यूज आ गई स्टॉक फटफट करके स्टॉक आधा हो गया, ठीक है, एक सौ नब्बे का स्टॉक सीधा आपको हंड्रेड तक जाता हुआ दिखाई दिया। तो जितना फास्ट मोमेंटम करेगा उतना फास्ट फॉल भी होगा। तो ये पहले तो आपको पेशेंस होना चाहिए, पचास लाख का मेरा पच्चीस लाख हो गया तो मैं क्या करूंगा, ठीक है। तो फॉलिंग मार्केट में कोई ऐसे सुपर हीरो खेल मत खेलो, फंड्स है तो बचा के रखो, काम आगे आएंगे। एक महीना पैसा आपका लेट प्रॉफिट जनरेट करेगा, लेकिन एक आध महीना ठहर जाओ, अगर नहीं ठहरोगे तो पैसा आपके डूबेंगे, ठीक है, ये जो महीना है आपका जितना लॉस है वो रिकवर करने के लिए महीना आप निकालो। आई बात समझ में? तो ये बात ध्यान में जरूर रखिएगा, आपको बहुत बहुत काम आएगी। और मैं भी वही करता हूँ, मेरा फंड सेव है, मैं बहुत रिस्क लिमिटेड लेता हूँ। और जिनको नहीं पता है ध्यान से सुनेगा, मैंने रिलायंस इंफ्रा यस्टरडे को ही लिया था, हालांकि मैंने शेयर नहीं किया था कुछ भी, मैंने यस्टरडे लिया था, लेकिन मुझे रिस्क लगा तो मैंने आज क्या किया, स्टॉक में मॉर्निंग में ही मुझे करीब करीब दो परसेंट का प्रॉफिट मिला था। मैंने यस्टरडे यहाँ पे लिया था दो सौ दस के आसपास, दो परसेंट का प्रॉफिट मिला, मैंने निकाल दिया स्टॉक। उसके बाद फॉल किया और आप देखो दो परसेंट के बाद स्टॉक कितना ऊपर चला गया, ठीक है, स्टॉक तेरह परसेंट ऊपर चला गया था। अब आप सोचो मेरे जीरोधा अकाउंट में मुझे लॉस दिखाई दे रहा था, क्यों? क्योंकि मेरा प्रॉफिट मिस हो चुका था, तो बोलते हैं ना प्रॉफिट लॉस, ठीक है। तो मैं भी एग्जैक्टली प्रेडिक्ट नहीं कर पाता, मुझे पता था कि आज भागेगा रिलायंस इंफ्रा, ठीक है, लेकिन मार्केट हो गया गैप डाउन, तो मेरा जो लॉजिक होता है उससे रिवर्स हो गया। तो मेरा लॉजिक परफेक्ट था कि ये रिलायंस इंफ्रा ऊपर जाएगा, ठीक है, लेकिन बोलते ना मेरा भी स्ट्रेस टेस्ट था, तो मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, मेरा स्ट्रेस बढ़ गया और मैंने यहाँ पे स्टॉक को हल्के से प्रॉफिट में निकाल दिया। तो ये बात आपको भी ध्यान में जरूर रखनी चाहिए, ठीक है। चलिए, और देखो आज एक वीडियो आ चुका होगा, वो भी आप जाके जरूर देखिएगा, म्यूचुअल फंड का stress test, Mahadev betting app का जो स्कैम है वो स्मॉल कैप के साथ कनेक्टेड है कि नहीं, और मार्केट में क्या होगा वो मैंने अपडेट रखने की कोशिश की, आप जाके चेकआउट कीजिएगा। अब फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो कंटिन्यू करेंगे, ध्यान से सुनेगा। सोलर इंडस्ट्रीज बीस परसेंट मोमेंटम किया है तीन दिन में, solar industries life time high को क्रॉस किया फॉलिंग मार्केट में भी, ठीक है। आप देखोगे ये स्टॉक ऊपर गया है। अब सर क्या है, ये स्टॉक ऊपर जाने की वजह क्या है और क्या अभी फ्रेश बाय करना चाहिए? तो आप देखोगे यहाँ पे इनको कुछ ऑर्डर्स मिल रहे हैं डिफेंस फर्म के चार सौ पचपन करोड़, और उसकी वजह से स्टॉक भागता हुआ कंटिन्यूअसली दिखाई दिया है। अब देखो इस बंदे के रिजल्ट अच्छे हैं। मैंने solar industries as a big bull series के अंदर बताया था, लाइफ टाइम बोलते हैं ना लाइफ टाइम स्टॉक्स, मैंने उसमें ये सोलर इंडस्ट्रीज आपको बताया था बहुत पहले, चार हजार के नीचे था। तो उसके बाद आप देखोगे कंटिन्यूअसली हाई मार रहा है। अब अगर बोलोगे सर मैं इसमें एंट्री करूं तो भाई मैं ना बोलूंगा, क्योंकि दो दिन में ऑलरेडी अच्छी रिटर्न दे चुका है स्टॉक। यहां से एक प्रॉफिट बुकिंग करेगा तो आप पैनिक करके फंस जाओगे। जैसे कि यहां पे देखो स्टॉक ऊपर गया था और बाद में ट्वेंटी डे पे सपोर्ट लिया, स्टॉक साइडवेज गया, फिर वापस ऊपर गया। आई बात समझ में? तो आपका स्ट्रेस टेस्ट हो जाएगा। तो बेटर है थोड़ा शांत रहो, पेशेंस रखो। सोलर इंडस्ट्रीज की मोमेंटम अच्छी है, ऐसा तो ट्रेलिंग रख सकते हैं, आठ हजार का एक सपोर्ट बनता है अभी के लिए, ठीक है। उसके अलावा रिलायंस इंफ्रा की बात करनी चाहिए तो देखो रिलायंस इंफ्रा, अब ध्यान से सुनेगा, जिनके पास रिलायंस इंफ्रा ऐसा लग रहा है कुछ गड़बड़ है, पता है क्या है प्रॉब्लम? कंपनी शायद टर्न अराउंड हो रही है, ठीक है। एक टाइम पे कंपनी जो अच्छी खासी कंपनी थी क्रैश हो चुकी है, वो क्रैश वाला स्टॉक ग्यारह रुपए पे ट्रेड करा था, आज दो सौ पे है। सोचो ग्यारह रुपए ट्रेड कर रहा स्टॉक, वर्स्ट कंपनी, लेकिन आज दो सौ पे ट्रेड कर रहा है। इवन यहाँ पे इंडिया बुल्स हाउसिंग से भी अच्छा रिटर्न दे रहा है ये स्टॉक, ठीक है, और अभी भी ऊपर जा रहा है। तो ये भी एक स्ट्रेस टेस्ट आपका कर रहा है। तो पॉइंट क्या आ जाता है, ऐसा लग रहा है reliance infra pure turn around हो रहा है। अब कहना मुश्किल है कि भाई ये क्या स्टॉक वापस हजार को जाएगा, लेकिन आप देखो लॉस मेकिंग कंपनी है, लेकिन प्योर लॉस इसका कवर हो रहा है। सी मैं बताना चाहूंगा इनका जो बोरोइंग है, देखो कितना बोरोइंग था वो कितना कम हो चुका है, ठीक है। रिजर्व्स भी आप देखोगे यहाँ पे बीच में डीप हुए थे, उसके बाद वापस रिजर्व्स स्टेबल होते हुए दिखाई दिए इनके, और लॉस भी जहां तक मैंने देखा है वो लॉस भी थोड़ा बहुत कवर होता हुआ दिखाई दिया है। ओके, तो इस कंपनी को जरूर रडार पे रखिएगा, हालांकि रिस्की स्टॉक है लेकिन रिकवर कर रहा है तो ऐसा लग रहा है कि ये स्टॉक शायद थ्री हंड्रेड जाए, लेकिन जैसे कि मैंने बोला भाई पचास लाख भाई एक साथ इसमें मत डाल देना, फंस जाओगे, बहुत खराब फंसाएगा ये स्टॉक, बहुत मैनिपुलेटेड स्टॉक है, लेकिन हाँ ट्रेडिंग के लिए शायद अच्छा स्टॉक है। अब न्यूज क्या है वो सुन लो कि रिलायंस पावर का यहाँ पे जो दिक्कत है, रिलायंस पावर यहाँ पे प्रमोटर बोलते हैं ना, गारंटी तरह से रिलायंस इंफ्रा आता हुआ दिखाई दिया अगर मैं गलत नहीं हूं तो, और रिलायंस इंफ्रा का होल्डिंग है रिलायंस पावर के अंदर चौबीस परसेंट का स्टेक है। तो आप देखोगे रिलायंस इंफ्रा तो ऊपर गया, रिलायंस पावर भी ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया। और एक टाइम पे रिलायंस पावर का स्टॉक भी आप देखोगे दो रुपए पे था, आज ये स्टॉक तीस रुपए पे है, बाईस रुपए पे है, ठीक है। तो ऐसा लग रहा है रिवाइवल का प्लान होता हुआ दिखाई दिया, समहाउ प्योर चेंजेस होते हुए दिखाई दिया। देखते हैं क्या होता है, अगर रिवाइवल होती है तो स्टॉक अच्छे खासे मोमेंटम भी कर सकता है। रिलायंस इंफ्रा अभी के लिए थोड़ा बेटर पोजीशन में लग रहा है, वो शायद और ऊपर जा सकता है। अब देखो BPCL, HPCL, आईओसी जैसे स्टॉक फॉल किए, क्यों? पेट्रोल डीजल के प्राइस कट हुए, और ये ही एक बहुत बड़ा रीजन था स्टॉक की मोमेंटम का। अब देखो यहाँ पे कमेंट्री भी आई थी, स्टॉक दोनों आज सात परसेंट नीचे थे, लेकिन कमेंट्री का आई आईओसी की तरफ से कि अभी इतना मार्जिन में इंपैक्ट नहीं होगा ऐसा माना जा रहा है। तो जैसे यहाँ पे कमेंट्री के मार्जिन में इंपैक्ट नहीं होगा, BPCL का स्टॉक रिकवर करता हुआ दिखाई दिया। हाँ देखोगे यहाँ पे साढ़े बारह बजे यहाँ पे फाइव फिफ्टी सेवन पे था, ज्यादातर ये स्टॉक रिकवर होता हुआ दिखाई दिया। तो ऐसा लग रहा है कि वापस लाइफ टाइम हाई को ये टेस्ट करने जा सकता है। BPCL, HPCL, आईओसी जैसे stock life time high test करने जा सकते हैं। और मुझे लगता है कि यहाँ पे ऑयल इंडिया का स्टॉक भी आपको लाइफ टाइम हाई टेस्ट करने आपको जाता हुआ दिखाई दे सकता है। ये भी आप देखोगे ज्यादातर रिकवर हो चुका है, तो इसको भी आप रडार पे रखिएगा। ये दोनों स्टॉक वापस आपको लाइफ टाइम हाई टेस्ट कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि कल करेगा लेकिन बहुत जल्द कर सकता है। तो ये न्यूज इनके लिए पॉजिटिव है। swan एनर्जी बात करने जाए तो swan एनर्जी एक टाइम पे कंटिन्यूसली भाग रहा था, स्टॉक क्रैश हो गया। म्यूचुअल फंड की न्यूज है कि म्यूचुअल फंड ने खरीदा है तो भी बंदा क्रैश हो गया, लेकिन उसके बाद जैसे ही market recover हुए ये स्टॉक दो दिन में बीस परसेंट रिकवर कर चुका है। अब न्यूज क्या है तो भाई सेम न्यूज है कि म्यूचुअल फंड ने स्टॉक को खरीदा है मार्केट में, ठीक है। अब सी ध्यान से समझिएगा, स्टॉक रिकवर तो किया है लेकिन अभी के लिए कुछ भी मत कीजिएगा, क्योंकि जितना फॉल दो दिन में हुआ है उससे कम ये रिकवर हुआ है। तो स्टॉक का हाई था सेवन एटी, स्टॉक का फिफ्टी टू एक लो के आसपास क्लोजिंग आई, आप यहाँ पे देखोगे फोर थर्टी थ्री के आसपास, ठीक है। और ये लो काफी नीचे है, स्टॉक ऑलमोस्ट आधा हो चुका था, अब ये रिकवर कर रहा है तो देखते कितना सस्टेन करेगा। लेकिन अगर वापस पाँच सौ पे आते तो इसको एक बार रडार पे जरूर रख सकते हैं आप लोग, ठीक है। एक बार डीप आए तो सबसे ज्यादा पसंद आ जाएगा। ओके, tata motors, अब ध्यान से सुनेगा, tata motors का स्टॉक आज हजार के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया। देखो ध्यान से सुनेगा, आज निफ्टी रिकवर किया था। सी निफ्टी अगर देखोगे, निफ्टी हल्का सा रिकवर किया था। भारती एयरटेल का स्टॉक जिनको नहीं पता है बताना चाहूंगा कहाँ पे है, यहाँ पे देखो आज एयरटेल का स्टॉक मैंने भी आपको यहाँ पे टेलीग्राम में दिया था, स्टॉक ने नया लाइफ टाइम हाई मारा है। तो देखो ऊपर जाने वाले स्टॉक ऊपर जा रहे हैं। अगर आपका tata motors ऊपर नहीं जा रहा है, हजार के नीचे सस्टेन कर रहा है, वो नेगेटिव है। एक दिन पहले न्यूज आई थी tata motors के अंदर कि यहाँ पे नौ हजार करोड़ का प्लान सेटअप कर रहा है तमिलनाडु में। तो क्या न्यूज पॉजिटिव नहीं थी? पॉजिटिव थी मेरे भाई, लेकिन प्रॉब्लम पता है क्या है? प्रॉब्लम ये है कि शायद ये थोड़ा ओवरबॉट जोन में जा चुका था, जिसकी वजह से प्रॉफिट बुकिंग आई। तो मैंने आपको क्लियर वार्न किया था कि हजार के ऊपर अभी मत खरीदेगा, ठीक है। वार्निंग साइन क्लियर दी थी। स्टॉक का आर एस आई देखोगे अस्सी था। अब आप सुनोगे नहीं, समझोगे नहीं तो प्रॉब्लम तो क्रिएट करेगा ही। मंथली चार्ट पे स्टॉक का आर एस आई जैसे ही टच हुआ, जैसे ही हजार का साइकोलॉजिकल लेवल आया, स्टॉक गिर गया। और मैं हमेशा आपको वार्न करता हूं, हजार का इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं, सौ, तीन सौ, पांच सौ, हजार, पांच हजार, दस हजार, ये सब इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं। कभी कभी क्या होता है कि टच करके फॉल कर जाता है, कभी कभी वो नजदीक लेवल के आसपास फॉल कर जाता है, जैसे कि नाइन एटी, नाइन नाइंटी के आसपास आके फॉल कर जाता है। इसने क्या किया, एक हजार पैंसठ के टच करके ये स्टॉक फॉल कर गया, ठीक है। तो ये बहुत ही नेगेटिव पॉइंट है। स्टॉक ने इन्वर्टेड हैमर बनाया मंथली चार्ट में। अभी अगर गिरा यहां से इन्वर्टेड हैमर कंटिन्यू किया तो ये गया स्टॉक, ठीक है। तो अभी हमेशा याद रखो, मेरे वीडियो नहीं देखोगे, किसी और का सुनोगे भाई tata motors और लेना चाहिए, भाई फंसने में पांच सेकंड ही लगेंगे, ठीक है। तो ये बात ध्यान में जरूर रखिएगा, ये स्टॉक आपको फंसा सकता है शॉर्ट टर्म के लिए, कोई खराब नहीं है लॉन्ग टर्म में, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, कितना गिरेगा, ठीक है, और कब ऊपर आएगा। पांच साल के बाद ऊपर आए तो उसका कोई मीनिंग नहीं है, कब ऊपर आएगा ये मेन प्रॉब्लम है। तो अभी के लिए स्टॉक में गिरावट है, नौ सौ के आसपास आके सपोर्ट लेके बाउंस करेगा। इसका क्या, इसका फादर भी करेगा बाउंस, ठीक है, नौ सौ पे इसका फादर भी बाउंस करेगा, लेकिन कितना सस्टेन करेगा वो देखना पड़ेगा एक बार के लिए। आई बात समझ में? तो ये बात ध्यान में रखिएगा, नौ सौ तक ये स्टॉक गिर सकता है। तो मैं बस मैंने ज्यादातर न्यूज कवर कर दिया, सिर्फ बची है रिलैक्सो की न्यूज। तो मैं रिलैक्सो यहाँ पे कवर करना चाहूंगा। देखो रिलैक्सो में आज मोमेंटम थी, मैंने न्यूज तो क्रॉस चेक की, मुझे कोई नहीं मिली, आपको मिली तो मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, लेकिन मुझे कोई नहीं मिले अभी तक। एंड आपको ध्यान में ये रखना है कि रिलैक्सो काफी पीटा हुआ स्टॉक है, हालांकि स्टॉक जो आर एस आई वैल्यू है इसकी बहुत ही ज्यादा है, माफ कीजिएगा पी इसकी बहुत ही ज्यादा है। तो आपको ध्यान में क्या रखना है, शायद किसी ने बड़े प्लेयर्स ने खरीदारी की होगी, अब कहना मुश्किल है, तो आप ये समझो कि स्टॉक को एक बार स्टेबल होने दो, उसके बाद हम लोग एंट्री करने का सोच सकते हैं, ठीक है। और हाँ, एक बात और ध्यान में रखिएगा, स्टॉक जब भी यहाँ पे सात सौ से आठ सौ के आसपास आता है ना, वो सपोर्ट लेके बाउंस कर लेता है। तो ये भी एक बड़ी निशानी हो गई कि भाई इसने सपोर्ट लेके बाउंस किया होगा, ठीक है। तो स्टॉक प्योर ओवरबॉट जोन से खत्म होके देखो यहाँ पे स्टॉक का क्लियर कट जितना भी ओवरसोल्ड था ना वो खत्म हो चुका है। अब ऐसा लग रहा है कभी भी बाउंस करके भाग सकता है स्टॉक, तो जरूर रडार पे रखिएगा। मुझे लगता है कि कुछ महीनों के अंदर ये मोमेंटम स्टॉक अच्छे कर सकता है, ठीक है। होप आज का वीडियो पसंद आएगा, समझ में आएगा। कोई डाउट रहते कमेंट जरूर कीजिएगा, एंड टेलीग्राम में नहीं है जाके जरूर जुड़ेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।